Raj sir.
आज संविधान दिवस है क्योंकि हमने 26 तारीख और 7 तारीख दो दिन संविधान विशेष के लिए रखी है। और संविधान विशेष के लिए इसलिए रखी है क्योंकि बहुत ज्यादा शोर मच रहा है कि संविधान खतरे में है, संविधान खतरे में है। या यूं कहें कि आजकल जो मार्केट में दुकानें हैं उन पे आजकल जो सामान बिक रहा है वो संविधान का है। अभी आरक्षण वाला माल पुराना हो गया, अभी आरक्षण पे लोग नहीं बोल रहे हैं कि आरक्षण खतरे में है। शायद हो सकता है कि आरक्षण खतरे से बाहर निकल गया हो, वो काम पूरा हो गया हो, तो नया आ गया मार्केट में माल कि अब संविधान खतरे में है। और आजकल इसकी खूब मार्केटिंग चल रही है और संविधान लिटरली बिक भी खूब रहा है, लोगों ने खूब छापे, खूब बट रहे हैं। तो संविधान को बचाना है तो छाप छाप के बचाना है, ऐसा वो मानते हैं। तो संविधान को अगर बचाना चाहते हो तो एक रास्ता तो कई बार बताया है कि आपको इकट्ठे होना है। इकट्ठे हो जाएंगे तो रास्ता आसान है, बच जाएगा। मगर एक उससे भी आसान रास्ता है। अगर संविधान को स्ट्रॉन्ग करना चाहते हैं और बचाना चाहते हैं तो वो बहुत ही सरल है। आप उसको कह सकते हैं कि उसका नाम हम रख सकते हैं अंबेडकर सत्थक दंड। सत्थक दंड जो होता है वो बुद्ध ने ग्यारह प्रकार के सत्थक दंड दिए थे भिक्षुओं के लिए। कहते हैं भिक्षु कोई हथियार नहीं रखता, भिक्षु करुणा मुदिता भाईचारे में रहता है, ऐसा नहीं है। बुद्ध ने ग्यारह सत्थक माने होता है छुरी, छुरा, और दंड माने होता है डंडा, यानी ऐसा डंडा जिसके अंदर छुरी और छुरा है। ग्यारह प्रकार के अलाव किए थे बुद्ध ने, ये vinay pitak में लिखे हुए हैं, मैं कहीं से वैसे नहीं बोल रहा। और vinay pitak वो है जो पाली भाषा से संस्कृत करके लेके आया, वही vinay pitak जो नियम में दिया हुआ है। और उसी सत्थक दंड को आज तक भी बहुत सारे लोग अपने साथ लेके घूमते हैं, जबकि भिक्षुओं ने उसको छोड़ दिया। तो अब हम एक अंबेडकर सत्थक दंड बना लेते हैं। इसको से ये कह सकते हैं कि ये ऐसा मारक हथियार है कि इससे हम संविधान को मजबूत कर सकते हैं और इससे आपको इकट्ठा भी नहीं होना पड़ेगा। आपको घर से बाहर जाने की जरूरत नहीं है और किसी को ये कहने की जरूरत नहीं है कि आप इकट्ठे हो जाओ। और कमाल की बात यह है कि लोग आपसे कहते हैं कि हमें संविधान बचाना है, हमें संविधान बचाना है, तो आप पैसा दो, ये पर्ची लो, हमको सम्मेलन करना है, हमको ऐसा करना है, हमको वैसा करना है, हमको पैसा दो, हमको पैसा दो, हमको पैसा दो, संविधान बचाना है। मगर जैसे जैसे आप पैसे देते गए वैसे वैसे संविधान और खराब होता गया। तो संविधान बचेगा जब आप पैसा देना बंद कर दोगे।
तो पैसा देना अगर आप बंद कर दोगे तो संविधान बच जाएगा, ये गारंटी है इस बात की। ये we the people कहता है कि अगर आपने पैसा देना बंद कर दिया तो संविधान बच जाएगा और पहले से मजबूत हो जाएगा। ये ठीक वो पैटर्न है जब आप ये कहते हो कि हम किसी धर्म स्थल पे जो पैसा देते हैं, जो आडंबर का धर्म स्थल है, और वो हमारे पैसे से ही उस आडंबर का और ज्यादा प्रचार करता है, और फिर हमारे ही बच्चों को वो आडंबर पकड़ा देता है, फिर हमारे बच्चे उसको और पैसा देते हैं, फिर वो और आडंबर का प्रचार करता है, फिर हमारे बच्चे के बच्चे और पैसा देते हैं। इस प्रकार हमारी पीढ़ी की पीढ़ी पैसा देती चली आ रही है और हम आडंबर पे आडंबर में धंसते जा रहे हैं। तो ये चक्र है चलता। तो कहते हैं हमारे लोग कि भाई इस आडंबर के स्थल वाले जगह पे आप पैसा देना बंद कर दो तो आडंबर आना बंद हो जाएगा, तो ऐसा प्रचार करते हैं। मगर वो अपने लिए कभी प्रचार नहीं करते कि तुम हमें पैसा देना बंद कर दो तो संविधान बच जाएगा, तुम हमें पैसा देना बंद कर दो तो ये सारी चीजें ठीक हो जाएंगी, तुम हमें पैसा देना बंद कर दो तो ये देश में जो हमारी स्थिति है वो ठीक हो जाएगी। क्योंकि जब हम, वो हमसे पैसा लेते हैं और जब पैसा मांगते हैं तो बेसिकली जो पैसा ले रहे हैं वो कर क्या रहे हैं, क्योंकि जितने भी, जितने भी ग्रुप हैं या जितने भी लोग अपने आप को संस्था कहते हैं या जितने भी संगठन कहते हैं, वो सब इसलिए जीवित हैं क्योंकि उनको ये उम्मीद रहती है और उनकी उम्मीद पूरी होती है कि जब भी चौदह अप्रैल आएगा, जब भी छह दिसंबर आएगा, जब भी ज्योतिबा फुले का जन्मदिन आएगा, तब भी संविधान का डे आएगा, जब भी कोई वो हमें खतरा बताएंगे, लोग उनको पैसा दे देते हैं और ये सोच के देते हैं कि ये हमारा फायदा करेंगे और ये पैसा हमारा फायदा करेंगे, मगर हो उसका उल्टा रहा है। क्यों उल्टा हो रहा है? क्योंकि जब आप पैसा देने जाते हो तो आपके पास बहुत तरह के लोग आते हैं, सामाजिक संगठनों के बहुत सारे लोग आते हैं, वो बार बार अपनी पर्चियां लेके आते हैं, बार बार अपने कूपन लेके आते हैं। तो धार्मिक लोग भी बहुत तरह के आते हैं, अलग अलग तरह से आते हैं। तो जो पत्र पत्रिका वाले हैं, जो न्यूज़पेपर चलाने वाले हैं, वो भी बहुत आते हैं कि हमको पैसा दे दो। और जो किताबें छापते हैं वो भी बहुत आते हैं कि आपका फोटो छापेंगे, नाम छापेंगे, पैसा दे दो। तो जो लड़कों के दलबल है उन्होंने भी आजकल ये काम किया है कि हम ऐसे ऐसा करेंगे वैसा करेंगे, हमको पैसा दे दो। तो जो सरकारी जो कर्मचारी हैं वो भी कहते हैं कि हमको पैसा दे दो। एक we the people को छोड़ के सब पैसा मांगते हैं। यानी we the people यह कहता है कि अगर हमारा कोई आदमी आपसे पैसा मांगे या इसका कोई सक्रिय कार्यकर्ता पैसा मांगे या संघ का कोई आदमी पैसे का जिक्र भी करे तो उसके गाल पे देना, खींच के दो और उसकी एफ I R करा देना, क्योंकि संघ डिक्लेयर करता है we the people कि हम पैसा पब्लिक से नहीं लेते, हमारे इतने खर्चे नहीं हैं। तो पैसा देके आप अपने संविधान को, अपने डॉक्टर अंबेडकर के साथ कैसे विश्वासघात कर रहे हो और कैसे मारते हो आप? क्योंकि जब एक ही काम के लिए सौ संस्थाएं बनी होती हैं और वो सौ बार पैसा लेने आती हैं, तो इसका मतलब एक ही काम को करने के सौ लोग हैं, तो काम कैसे होगा?
तो काम नहीं हो सकता। तो इसका मतलब यह है कि हम पैसा दे देकर उनको मजबूत करते हैं और हम उनसे कहते हैं कि हमें तुम्हारे लाखों संगठन स्वीकार हैं, ये लो पैसा, ये लो पैसा, ये लो पैसा, और हम सबको पैसा देते चले जाते हैं। और वो अगली बार फिर आ जाते हैं, फिर अगली बार आ जाते हैं, और हम कभी उनसे नहीं कहते कि भाई एक ही काम के लिए तुम अलग अलग पैसा लेने क्यों आते हो। ये पैसे का जो सिस्टम है सेंट्रलाइज होना चाहिए। पैसा तो हमको देना चाहिए, मगर सेंट्रलाइज सिस्टम देना चाहिए। सेंट्रलाइज सिस्टम ऐसा होता है कि जैसे गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी है भारत के अंदर, वो गुरुद्वारों का प्रबंधन करती है, तो उनके लगातार सालों साल गुरुद्वारे बनते रहते हैं। वो जमीन खरीदते हैं, गुरुद्वारे बन जाते हैं, जमीन उनके जो कारीगर हैं उनके फिक्स हैं और उनका पैसा एक जगह आता है और वो सारा पैसा एक साथ जमा होता है और वो पैसा कर्मचारियों को जमीन खरीदने में, बिहार बनाने में, <coughs> उनके बहुत सारे स्कूल हैं और इंजीनियरिंग कॉलेज हैं, उसमें बनाने में, उनकी चैरिटेबल संस्थाएं उसे बनाने में लगातार चलता रहता है। क्योंकि पैसा एक जगह आता है तो वो लोग एक जगह रहते हैं, तो उनका चुनाव भी होता है। यानी उनका चुनाव दिल्ली के अंदर गवर्नमेंट कराती है, पंजाब के अंदर गवर्नमेंट कराती है, बाकायदा इलेक्शन कमीशन गवर्नमेंट का उनका चुनाव कराता है। इतनी बड़ी वो संस्था है क्योंकि वो सेंट्रलाइज सिस्टम है, उनका सेंट्रलाइज पैसा है। ऐसा ही सेंट्रलाइज सिस्टम क्रिश्चियंस का है। उनके जो गिरजाघर है वो बनते रहते हैं, उनके जो स्टूडेंट्स के और उनके जो छात्रों के, महिलाओं के जो उनके सेंटर हैं वो बनते रहते हैं, वहाँ काम चलता रहता है, उनकी मैच चलती रहती है, उनके स्कूल चलते रहते हैं, उनके कॉलेज चलते रहते हैं और उनके स्कूल कॉलेज खुलते भी रहते हैं लगातार, जबकि वो संख्या में बहुत कम है। तो उनका सेंट्रलाइज पैसा आता है। हमारे यहाँ क्या हो रहा है, हम ये कहते हैं हम बड़े सीधे और सच्चे और बड़े बहुत बढ़िया आदमी, हम किसी की बुराई लेना पसंद नहीं करते। तो हमारे पास जो आता है कहता है कोई बात नहीं तू भी ले जा, कोई बात नहीं तू भी ले जा, हमें किसी का बुरा नहीं बनना, जितने लोग आए सब ले जाओ भाई पैसे, देखो काम सही करते रहना। ये ठीक ऐसी स्थिति है जैसे आप अपने घर के पांच जो लोग हैं पांचों को चुनाव में भेज दिया आपने, एक ही जिले से खड़े हैं और पांचों को कह रहे हैं कि तू भी पैसा ले जा, तू भी पैसा ले जा, तू भी पैसा ले जा, और उनको ये भी कहते हैं कि सोमवार को तेरे साथ खड़ा होऊंगा, मंगल को तेरे यहाँ आऊंगा, बुधवार को तेरे यहाँ आऊंगा, वीरवार को तेरे यहाँ आऊंगा, तू चिंता मत करो, लड़ो आपस में और मैं तुम्हारे साथ ही ले जाओ पैसे। हम अपने ही भाइयों को पैसे देकर जंग के मैदान में उतारते हैं और फिर रोते हैं, हमारा कुछ नहीं होता, हमारी कोई सत्ता नहीं, हमारा कोई पार्टी नहीं, हमारे धर्म के लोग बड़े निकम्मे हैं, हमारे सरकारी कर्मचारी कुछ नहीं करते, हमारे सारे प्राइवेट चीजें चली गई हैं, हमारे जो बाबा साहब के संगठन है वो हजारों हैं, वो सब चल रहे हैं, ये निकम्मे लोग हैं, ये काम नहीं करते, ये सारे इकट्ठे हो जाते तो हम बच जाते, ये सारे इकट्ठे हो जाते तो हमारा नुकसान नहीं होता। फिर हम रोते हैं। हम कितने सारे जो बुद्धिजीवी लोग हैं जो पत्र पत्रिकाएं चलाते हैं, हजारों पत्र पत्रिकाएं चलती हैं और कहाँ चलती हैं, कोई 200 छपती हैं, कोई 500 छपती हैं, अखबार 200 छपते हैं, 500 छपते हैं, और वो वहीं तक रह जाते हैं, किसी के पास जाते भी नहीं वो।
और वो पैसे लेने आ जाते हैं कि इसकी मेंबरशिप ले लो, इसका चंदा ले लो, इसका ये ले लो। और अगर आप पैसे ना दोगे तो वो क्या कहते हैं, देखो ये आपका फोटो छापेंगे हम इसमें, आप हमें पांच सौ रुपये दे दो, शुभकामना का मंगल कामना को आपको फोटो, ये चलन चलता है। और फोटो छपवाने के लालच में सौ दो सौ पांच सौ दे के तो उनको लगता है कि हमारी किताब तो चल रही है, जबकि उस किताब की कोई वैल्यू नहीं है, क्योंकि वो सौ दो सौ लोगों में है और उसमें कोई होता नहीं। तो ये जो किताब वाले भी जो बुद्धिजीवी हैं, जो लेखक अपने आप कहते हैं, जो अपने आप को पत्रकार कहते हैं, ये बुद्धिजीवी भी बुद्धिहीन लोग हैं, इनको इतनी भी अकल नहीं है कि अरे अगर सारे इकट्ठे हो जाते तुम बुद्धिजीवी तो तुम्हें देख के बाकी लोग इकट्ठे हो जाते, तुम तो बुद्धिजीवी थे, तुम्हारे अंदर तो अहम और ईगो नहीं होना चाहिए था। तुम्हें तो इस बात की समझ होनी चाहिए थी कि अगर पांच सौ लोग जो लेखक हैं या पांच सौ लोग जो पत्रकार हैं, अगर वो एक साथ फेडरेशन बना लेते तो एक पत्रिका अगर निकलती और वो बहुत अच्छी क्वालिटी की निकलती, उसमें बहुत अच्छा कंटेंट होता, तो पूरी दुनिया में लाखों जाती, तो तुम लाखों कमाते और अरबों का बिजनेस करते, और वहां उस पब्लिकेशन हाउस की इज्जत होती और वो टक्कर देता पूरी दुनिया को। मगर एक छोटा सा कहीं से कोई कोर्स करके आता है और ना भी करके आया और वो अपना अखबार चला के बस पूरे दिन ये ढूंढता रहता है कि किसके पास जाऊं फोन करके, किसके पास नहीं। यही हालत हमारे जो आजकल लड़के जो यूट्यूब चलाते हैं उनकी है। वो खबर उसकी चलाते हैं जो उनको पांच सौ, सात सौ, हजार रुपए देता है। आप उनकी खबरें देखोगे तो आपको ध्यान आएगा कि एक ही आदमी की खबरें एक चैनल वाला निकालता है और उसको प्रोजेक्ट करता है। तो जो मीडिया हमारा है और जो मेन मीडिया है उसमें कोई अंतर नहीं है, उसको भी अभी मिशन की पहचान नहीं है, क्योंकि अगर सौ लोगों को वो बढ़ाएगा और झूठों को बढ़ाएगा और सच्चों को बढ़ाएगा, सबको बढ़ाएगा, तो फिर तो ये जो संगठन वाली समस्या है ये कभी खत्म नहीं होगी। तो हम क्या कर रहे हैं कि हम पैसा दे रहे हैं अपने आप को बचाने के लिए, अपने मिशन को आगे बढ़ाने के लिए, अपनी एकता के लिए, अपने दुखों को दूर दूर करने के लिए। और जैसे जैसे हम उनको पैसा देते जा रहे हैं वैसे वैसे वो संगठन हजारों की संख्या से लाखों हो गए और लाखों से कई लाख हो गए और तीस लाख पहुंच गए, और वो आगे भी बढ़ेंगे क्योंकि उनको पैसे मिलते जाते हैं। तो वो अपनी दुकान क्यों बंद करेंगे? वो बेवकूफ हैं क्या? जब माल बिक रहा है और हम जा रहे हैं ग्राहक बन के और हम कह रहे हैं लाओ पर्ची दे दो और पैसा हम तुम्हें देंगे, तो उनकी दुकानें बंद नहीं होंगी। वो क्यों बंद करेंगे? वो जो हजारों अखबार चल रहे हैं, लाखों अखबार चल रहे हैं, वो क्यों बंद होंगे? जो पत्रिका चल रही है लाखों हजारों, वो क्यों बंद होंगी? जो सामाजिक संगठन चल रहे हैं हजारों लाखों, वो क्यों बंद होंगी? दुकान जब बंद होती है जब ग्राहक जाना बंद हो जाए। तो ग्राहक तो हम हैं। तो बेसिकली हमको ये समझना है कि अगर हमको जीवित रहना है और इनको भी जीवित रखना है, क्योंकि ये जो छोटे छोटे लोग हैं ये पनप नहीं सकते। अगर ये मीडिया हाउस बड़ा हो जाता, अगर ये नेता सारे इकट्ठे हो जाएं, अगर ये सामाजिक संगठन सारे इकट्ठे हो जाएं, तो हम जीतेंगे, तो ये भी बचेंगे। तो हमको थोड़े दिन के लिए इनको पैसा देना बंद कर देना चाहिए, इन पर करुणा ममता करनी बंद कर देनी चाहिए और इनको कहना चाहिए कि भाई पैसा तुम्हारा रखा हुआ है, बाबा साहब ने कहा बीसवां हिस्सा देना है, हम बीस की जगह आपको पंद्रहवां हिस्सा देंगे, पैसा तुम्हारा रखा हुआ है, देखो ये रखा हुआ है।
मगर पहले इकट्ठे हो जाओ, पहले सेंट्रलाइज सिस्टम में आओ, एक सिस्टम बनाओ, हम एक जगह ही पैसा देंगे, वहां से एक सिस्टम चलेगा, वही सिस्टम किताब छापेगा, वही सिस्टम सारा सारा पब्लिकेशन करेगा, वही सिस्टम बुद्ध विहार बनाएगा, वही अंबेडकर भवन भवन बनाएगा, वही कबीर भवन बनाएगा, वही गुरु रविदास भवन बनाएगा, वही सारे संतों के भवन बनाएगा, वही कार्यक्रम लगाएगा और एक ही कार्यक्रम लगेगा। अगर चौदह अप्रैल का होगा, चौदह अप्रैल पे पांच हजार कार्यक्रम नहीं लगेंगे एक शहर में। और जो ये अधिवेशन होते हैं अलग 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 सामाजिक संगठनों के, ये सौ अधिवेशन नहीं कराने हमने। सौ जगह खाना बनता है, सौ जगह टेंट आता है, सौ जगह हलवाई आता है, सौ जगह माइक आता है, सौ जगह फोटोग्राफर आता है, सौ जगह कुर्सी बिछती है, सौ जगह लोग आते हैं, तो सौ गुना खर्चा बढ़ता है और रिजल्ट आता है एक बटे सौ। जबकि अगर सौ के सौ इकट्ठे हो जाए तो इनका पैसा भी बचेगा, वो पैसा समाज का है, लोग भी बचेंगे और रिजल्ट आएगा हजार गुना कम से कम। तो हमको रिजल्ट चाहिए तो हमको सोचना है, वो नहीं सोचेंगे। तो क्या सोचना है? बड़ा सरल काम है, अब तो और भी सरल काम हो गया। अगर अपने बच्चों को बचाना है, अपने संविधान को बचाना है, अपने देश को बचाना है, अपने फ्यूचर को बचाना है, तो कुछ दिनों के लिए असहयोग आंदोलन कर देना चाहिए। इनको पैसा नहीं देना चाहिए, इनको दिखाते रहना चाहिए कि तुम्हारा पैसा है हमारे पास, बस इकट्ठे होकर आ जाओ। इनमें जो निकम्मे लोग हैं, क्योंकि ये काम वाम तो करते नहीं, सब इसी के ऊपर है। हमारे तो नेता काम नहीं करते, उनका तो एक ही काम है कि हम नेतागिरी करते हैं, यही हमारा काम है, यही हमारा रोजगार है। आप चंदा दो हमारा घर चलेगा, आप चंदा दो हमारी कार में पेट्रोल चलेगा, आप चंदा दो हमारे झंडे आएंगे, आप चंदा दो हमारा जहाज का टिकट आएगा। तो जो उसमें निकम्मे लोग होंगे, जो बेकार के लोग होंगे, जो दलाल टाइप के होंगे, वो मर जाएंगे या भाग जाएंगे या कुछ काम करेंगे। जो सच्चे हैं वो बचेंगे तो वो इकट्ठे हो जाएंगे, और अगर इकट्ठे नहीं हो जाएंगे तो फिर आपने उनको पैसा नहीं देना है कि भाई इकट्ठे होके आओ। सारी राजनीतिक पार्टियां अलग अलग नहीं चलेंगी, पहले इकट्ठे होके आओ। सारे धर्म के लोग, सारे कबीरपंथी, सारे रविदास के, सभी जितने भी संतों के लोग हैं भाई इकट्ठे होके आओ। जितने भी लड़के हैं दल बल के भाई सब इकट्ठे होके आओ। जितने भी किताब मैगजीन छापने वाले हैं कह रहे भाई सब इकट्ठे होके आओ, जितने लेखक हो, किताबों के पैसे तब देंगे। तो अखबार भी चल जाएगा फिर आपका, अंग्रेजी का भी, उड़िया का भी, तमिल का भी, तेलुगु का, सारे अखबार चल जाएंगे, क्योंकि एक ही तो चलेगा। तो फिर इनको कहो कि भाई सारे के सारे जितने भी धर्म के लोग हैं सब इकट्ठे होके आओ। तो उनको कहो कि भाई जितने भी ये जो हमारे मीडिया के पत्रकार लोग हैं जो यूट्यूब चैनल चलाते हैं भाई सब इकट्ठे होके आओ। तो जब तक हम उनकी ये जो इच्छा है, जो उनको बार बार पैसा मिलता रहता है, अगर ये हम रोकेंगे नहीं और उनको देते रहेंगे ये सोच के कि हमने तो बाबा साहब का नमक खाया है और बाबा साहब का पे बैक टू सोसाइटी करना है और बाबा साहब का ऋण चुकाना है, हमें तो जो पैसा है तो देना है, तो पे बैक टू सोसाइटी भी पांच छह लोग हैं, यानी पांच छह संस्था तो मैंने देखी हुई है जो पे बैक टू सोसाइटी के नाम पर काम कर रही है। अरे भाई तुम में इतनी अकल नहीं है, तुम पे बैक टू सोसाइटी में भी पांच छह चला रखी है तुमने। अरे पे बैक टू सोसाइटी में तो एक चला लो कम से कम। और धम के जब बुद्ध एक है तो धम का एक चला लो, जब बाबा साहब एक है तो सामाजिक एक चला लो। तो ये तो चलाए ना।
इकट्ठे होने में हो सकता है टाइम लगे, मगर ये जो डॉक्टर अंबेडकर का जो सत्तक दंड है कि आप पैसा मत दो, ये इतना कारगर है कि आपको कहीं जाना नहीं है, कहीं आना नहीं है। जो यहाँ एक सौ उनतालीस लोग सुन रहे हैं वो सिर्फ अपने अपने रिश्तेदारों को सबको फोन करके कहते हैं कि भाई we the people ने अनाउंस कर दिया है, मैंने इसका एक वीडियो भी निकाल दिया है कि भाई पैसे नहीं देने हैं और हम पैसे देने को मना नहीं कर रहे हैं, पैसे रखे हुए हैं और जितने बाबा साहब ने कहे उससे ज्यादा देंगे। उन्होंने पांच परसेंट के लिए कहा है, हम दस परसेंट देंगे और ये रखे पैसे तुम्हारे अकाउंट में, मगर देंगे तब जब सेंट्रलाइज सिस्टम होगा और एक साथ आओगे। अब अलग-अलग पैसे नहीं देंगे। छह महीने मत दो बस पैसे इनको, छह महीने में ये चारों खाने चित्त हो जाएंगे, छह महीने में ये एक हो जाएंगे। अगर छह महीने पैसे नहीं दिए तो छह महीने में इनको पता चल जाएगा कि अब हमें लोग पैसे नहीं देते और ये कमाते नहीं हैं, और कोई बाहर वाला भी कोई देगा तो कितना पैसा दे देगा और कितने लोगों को दे देगा। मान लो अगर हमारा कोई दुश्मन है और इनको फंडिंग भी करना चाहेगा तो कितनों को देगा, तो इनमें आपस में जूतम पैजार हो जाएगी, इनमें आपस में ही गुत्थम गुत्ता हो जाएगी, आपस में ही लड़ेंगे। तो ये फिर हम इनसे भी पूछ लेंगे, जब हम तुम्हें पैसा नहीं देता तो ये पैसा कहाँ से आता तुम्हारे पास में, कि तुम्हारी गाड़ी में पेट्रोल कहाँ से भर रहा है जब हम पैसा नहीं देते। ये फार्मूला फेल नहीं होने वाला है। इस फार्मूले को बहुत तेजी से, जितनी तेजी से आगे बढ़ा सकें, इससे कई फायदे होंगे। देखो, एक तो ये फायदा होगा कि आपका पैसा बचेगा, दूसरा फायदा ये होगा कि आपका देश, आपका संविधान, आपके बाबा साहब, आपके अंबेडकर, आपके बुद्ध, आपके सबकी आइडियोलॉजी बच जाएगी। और उससे ये भी फायदा होगा कि हमारे लोग सीधे सच्चे हो जाएंगे, फिर उनको चंदे खाने की आदत से छुटकारा मिल जाएगा, तो वो सीधे सच्चे हो जाएंगे, उनकी बुराइयां भी निकल जाएंगी। तो भाई उन पर कल्याण करो, उनकी बुराइयां जो वो अब हम, हमें, हमारे पैसे शराब पीते हैं, जो हमारे पैसे अय्यासी करते हैं, उस पाप से उनको मुक्त करो और ये पुण्य कमाओ, उनको पैसा मत दो, इससे बड़ा फायदा होगा, पुण्य मिलेगा आपको कि आपने उनकी शराब पीने के रास्ते बंद कर दिए, उनके पाप के रास्ते बंद कर दिए और हमारा कल्याण हो जाएगा। यकीन मानो ये डॉक्टर अंबेडकर का सत्तक दंड है और ये काम करेगा। इस पर काम करना है, जुड़ने जोड़ने के अलावा इस पर भी काम करना है। तो आज से हमें जिद है जोड़ने की, जुड़ेंगे जीतेंगे, जहां जहां जुड़ेंगे वहां वहां जीतेंगे, जैसे जैसे जुड़ेंगे वैसे वैसे जीतेंगे, जब जब जुड़ेंगे तब तब जीतेंगे, और जो जो जुड़ेंगे वो वो जुड़ेंगे। और जब इनकी रसद पानी बंद कर देंगे तो ये जुड़ेंगे, जब हम इनका पैसा बंद कर देंगे तो ये जुड़ेंगे, और जब ये जुड़ेंगे और हम जुड़ेंगे तो हम जीतेंगे, और फिर जीत हमारी पक्की है, तो डबल स्पीड हमारी हो जाएगी। इधर हमें जोड़ने का काम करना है और उधर हमें इनको पाप से मुक्त करना है ताकि ये पापी ना बन जाए, हमारा पैसा ले लेके। तो इनको पाप से मुक्त करो, इनको पैसा मत दो, इनकी रसद मत दो, सब ठीक हो जाएगा, संविधान बच जाएगा। धन्यवाद।
Thank you very much Sudhir sir.